आइए आज हम लोग अफ्रीका महाद्वीप की प्रमुख नदियों के बारे में अध्ययन करते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग अफ्रीका महाद्वीप की प्रमुख नदियों में नील नदी के बारे में अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं। नील नदी दो मुख्य शाखाओं का संयुक्त रूप है। ब्लू नील टाना झील से निकलती है, जबकि श्वेत नील विक्टोरिया झील से निकलकर ब्लू नील से सूडान की राजधानी खार्तूम में मिलकर नील नदी बनती है। यह विश्व की सबसे लंबी नदी 6650 किलोमीटर है। ब्लू नील पर सोनार बाँध सूडान में बना है। वहीं ओवन बाँध श्वेत नील पर ओवन प्रपात के समीप स्थित है, जबकि आसवान बाँध मिस्र में नील नदी पर बना है। मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट रिवर जायरे या कांगो। आइए देखते हैं। जायरे नदी को ही कांगो नदी भी कहा जाता है। आइए देखते हैं। यह नदी लुआलाबा एवं लुआपुला नदी के संगम से निकलती है। अपवाह बेसिन की दृष्टि से अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी है। यह नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। जायरे नदी की दो सहायक नदियां कसाई और उबांगी है। विश्व में हीरे के व्यापार का आधा भाग कसाई नदी बेसिन से प्राप्त होता है। जायरे नदी पर ही लिविंगस्टोन जलप्रपात और स्थित है। इंगा बाँध भी इसी नदी पर बना हुआ है। और आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट रिवर नाइजर। आइए देखते हैं। नाइजर नदी, यह नदी फुता जलयान सियरा लियोन से निकलकर गिनी, माली, नाइजर, नाइजीरिया से होकर गिनी की खाड़ी में गिरती है। अफ्रीका की तीसरी सबसे बड़ी नदी 4185 किलोमीटर लंबी है और इसकी सहायक नदी वेन्यू है।
कैंजी बाँध इसी पर स्थित है। नेक्स्ट रिवर जैम्बेजी नदी। जैम्बेजी नदी यह कटंगा के पठार से निकलती है, मोजाम्बिक चैनल में गिरती है। इस नदी पर विक्टोरिया प्रपात अवस्थित है। करीबा झील पर करीबा बाँध निर्मित है। मोजाम्बिक में इस नदी पर कोबोरा बासा बाँध निर्मित है। यह जाम्बिया एवं जिम्बाब्वे देश के मध्य राजनैतिक सीमा का निर्माण करती है। और आगे हम लोग देखेंगे ऑरेंज नदी। आइए देखते हैं। ऑरेंज नदी, यह नदी ड्रेकेंसबर्ग पर्वत से निकलकर अटलांटिक महासागर में गिरती है। इस नदी पर अगुरेगीज बाँध अवस्थित है। यह दक्षिण अफ्रीका एवं नामीबिया के मध्य प्राकृतिक सीमा बनाती है। यह दक्षिण अफ्रीका की सबसे लंबी नदी है। आगे हम लोग देखेंगे लिम्पोपो नदी। आइए देखते हैं। लिम्पोपो नदी यह दक्षिण अफ्रीका के ट्रांसवाल क्षेत्र से उत्पन्न होकर मकर रेखा को काटते हुए हिंद महासागर में गिरती है। यह दक्षिण अफ्रीका एवं जिम्बाब्वे की सीमा बनाती है। और एक महत्वपूर्ण विशेषता लिम्पोपो नदी की यह है कि लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। हैं आगे हम लोग देखेंगे रिवर जुबा नदी। आइए देखते हैं जुबा नदी। जुबा नदी पूर्वी अफ्रीका की नदी है जो मध्य इथियोपियन उच्च भूमि से निकलकर सोमालिया में बहते हुए हिंद महासागर में गिरती है। नेक्स्ट रिवर है क्यूनीन नदी। आइए देखते हैं। क्यूनीन नदी हुआम्बो शहर के समीप से निकलकर यह मुख्यतः अंगोला में बहती हुई अंध महासागर में गिरती है। और नेक्स्ट रिवर हम लोग देखेंगे सेनेगल नदी। आइए देखते हैं। सेनेगल नदी गिनी की पहाड़ी क्षेत्र से निकलकर अटलांटिक महासागर में गिरती है। यह नदी सेनेगल एवं मॉरिटानिया की सीमा बनाती है। और नेक्स्ट रिवर है कसाई नदी। आइए देखते हैं। कसाई नदी जायरे की सहायक नदी है जो जायरे एवं कांगो की सीमा बनाती है। देखेंगे वोल्टा नदी। आइए देखते हैं। वोल्टा नदी, वोल्टा झील इसी नदी पर अवस्थित है जो गिनी की खाड़ी में गिरती है। आइए देखते हैं। नेक्स्ट रिवर है वाल नदी। आइए देखते हैं। वाल नदी ऑरेंज नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है।
और यह नदी भी ड्रेकेंसबर्ग पर्वत से निकलती है। आइए देखते हैं नेक्स्ट रिवर रुबुमा नदी। रुबुमा नदी यह तंजानिया एवं मोजाम्बिक की सीमा बनाती है। और नेक्स्ट नेक्स्ट रिवर चारी नदी।
आइए देखते हैं हम लोग।
चारी नदी अफ्रीका में सबसे लंबी नदी है जो गुम्बगुई एवं बमगुई नदियों के संगम से निर्मित अंततः चाड झील में मिल जाती है।
नेक्स्ट रिवर है।
उवांगी नदी, आइए देखते हैं। उवांगी नदी कांगो की मुख्य सहायक नदी है जो ओमू एवं उले नदियों के संगम से बनती है।
और इस
इस प्रकार से आज हम लोगों ने अफ्रीका महाद्वीप की प्रमुख नदियों के बारे में जाना। आज यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।